हलो एव्रिवान है मैं audible and visible to all एक बस अभी लोग comment section के बता देंगे कि हांजी मैं your audible and visible to all okay so hello everyone welcome to achiever series और आज हम बहुत बहुत important error reduction की questions करने वाले हैं बहुत सारे grammar की concepts को सीखने वाले हैं so I hope सभी लोग excited हैं आज के session के लिए yes how's the josh everyone I hope it is extremely high जित्ते भी नए students है इस चानल बे पहली बार आए है सबसे पहले इस चानल को subscribe जरूर कर लेंगे इस वीडियो को like जरूर कर देंगे और share जरूर कर देंगे जैसे जैसे आप like करते जा रहे हैं जरूर करते जारे हैं मुझे बताते भी जाहिए जिसे कि मैं आपको personally thank you भी बोल सको तो start करें session are you guys excited चलिए तो let's get started 2 minute का wait कर लेते हैं सभी लोग को join करने देते हैं जब तक आप लोग share करते रहे है like करते रहे वीडियो को जिसे कि maximum students are this session को join कर ले और बहुत सारे concepts को सीख सके yes good afternoon लिपे का good afternoon सुमित मंजीत गुपता जी awful ghost wow what a name चलो तो start करते हैं आज की series को next set of questions पे आते हैं कोई भी doubt हो कोई भी query हो आप हमें इन numbers पे WhatsApp करके या call करके पूत सकते हो SBI PO का notification आ चुका है SBI clerk का notification आ गया था IBPS PO का exam है oh my god इतनी सारी opportunities है back to back तो अब तो बहुत महनत करना बनता ही बनता है क्योंकि इतनी सारी opportunities एक साथ कभी नहीं मिली isn't it? चलो start करते हैं आज के पहले question पे आते हैं पहले मैं चाहूंगी कि आप लोग इस question को खुद से पढ़ो और identify करने की कोशिश करो कि इसमें क्या गलती है और आपके पास 45 seconds का time है चलो Read this sentence and try to identify which part is incorrect किस part में error है चलो the time is up सबसे पहले इस question को करने से पहले आज का concept number one सीखते है कि आज का grammar का कौंसा concept है जो हम सीखने वाले हैं और वो concept कहता है कि जब भी आपको past point of time दिया गया पास्ट पॉइंट ऑफ टाइम का मतलब क्या होता है पिटा past point of time का मतलब होता है कि वो काम कब हुआ था वो काम पिछले हफ़ते हुआ था या कल हुआ था या October में हुआ था या November 2020 में हुआ था या जब COVID आया था तब हुआ था जब भी आपको past point of time दिया गया हो कि ये जो क यह past में हुआ था हमेशा और हमेशा याद रखना जो tense आप यूज़ करोगे वह कौन सा होगा जो tense आप यूज़ करोगे वह हमेशा और हमेशा simple past tense होगा simple past tense का मतलब क्या है कि आप अगर assertive sentence है तो वर्ब की second form लगाओगे अगर कोई question है या कोई interrogative sentence है या कोई negative sentence है तो डिड के साथ क्या लगाओगे डिड के साथ वर्ब की first form लगाओगे ये है active voice अगर passive voice है तो क्या लगाओगे अगर passive voice है तो वर्ब की third form लगाओगे तो ये तीनों की तीनों चीज़ें हम use करते हैं simple past tense में, इसमें use करते हैं, simple past में, चलो अब इस question को ध्यान से देखते हैं, the parliament, parliament जो है, vote कर रही है, किस लिए vote कर रही है, elect करने के लिए, किसको elect किया जाएगा, president को elect किया जाएगा, जो मुश्किल में country है, उसके president को elect करने के लिए, parliament में voting चल रही है, after the incumbent president, incumbent का meaning क्या होता है, incumbent का meaning होता है, जुसने अभी कुरसी पर जो है, जुसकी अभी official position है, office के chair holder, उसको हम क्या बोलते हैं, incumbent, तो जो incumbent president है, उन्होंने resign कर दिया, और वो protest के बाद भाग गए, last week दिया हुआ है, मतलब past point of time दिया गया है, मतलब जो tense use होगा, वो simple past होगा, तो head fled की जगा हम क्या लगाएंगे, सिर्फ और सिर्फ हम fled लिखेंगे, that means the part is incorrect, the part में error है, कोई दिकत किसी को, first question कितने लोगा ठीक हुआ, I hope many of you, बहुत सारे बच्चन को first question ठीक हुआ है, अगले question पर आते हैं, और यह रहा second question आपकी screen पर, यह जाद ही तेज भाग जाता है, ना, चालो, second question, और यह रहा 45 seconds का timer, आगे बढ़ते हैं, इस question को देखते हैं, fissure is the reaction, fission जो है, एक reaction होता है, जो humans ने crack कर लिया है, मतलब humans को इसके बारे में knowledge है, humans को इसके बारे में पता है, and involve, क्या गरबड मिली, गरबड यह है, कि अगर आप देखोगे, यह जो involve है, इसका जो subject है, वो fission है, fission क्या है, noun है, और यह क्या है, subject है, और क्या है, यह singular है, तो जब भी subject singular होता है, और noun होता है, noun तो होता है, यह subject obviously बात है, तो हम उसके simple present tense में क्या इस्तिमाल करते हैं, वर्ब की first form में, s और es आता है, अगर आपका subject singular है, तो आप क्या यूज करोगे, आप वर्ब की first form में, s और es का इस्तिमाल करोगे, अगर आपका subject plural है, तो s और es नहीं आएगा, लेकिन अगर singular है, तो s और es आएगा, तो यहाँ पर क्या हैगा, involves आएगा, उसमें क्या involve होता है, उसमें involve होता है, एक जो nucleus होता है, बहुत बड़े element का, वो छोटे-छोटों के लिए बट जाता है, so which part is incorrect, किस part में error हो गया, c part में error हो गया, involve की जगा, आप involves लगाओगे, अब इसमें कुछ और concepts भी हैं, की सीख लेते हैं, क्योंकि ultimately हमारा मकसद है, अपनी grammar को strong बनाना, isn't it? तो क्या दूसरा concept समझ में आ रहा है, कि आपके पास अगर already लिखा हुआ हो, yet लिखा हुआ हो, so far, so far का मीनिंग क्या होता है, अब तक लिखा हुआ हो, now लिखा हुआ हो, just now लिखा हुआ हो, ever या never लिखा हुआ हो, और action जो है completed हो present में, तो जो आप tense यूज करते हो, वो कौन सा होता है? जो आप tense यूज करते हो, वो tense होता है present perfect, present perfect tense का मतलब क्या होता है बिटा? आप has और have के साथ क्या लगाते हो? has और have के साथ verb की third form लगाते हो, तो अगर कोई भी शब दिन में से हो, you will always and always use present perfect tense. तो क्या आप इसको देख पा रहे हो? अल्रेडी लिखा हुआ था, इसी लिए हमने जो tense यूज किया, वो क्या यूज किया था? इसी लिए हमने जो tense यूज किया था, वो present perfect था. कोई दिक्कत किसी को इस concept में, ये जो error detection की series चल रही है, आप चाहे banking का paper दो, SST, CGL दो, CHSL दो, STENO का paper दो, CPO का paper दो, जिसमें भी error आता है, जिसमें भी grammar से सवाल आते है, आपको बहुत जादा help होगी. ठीक है? इन्वॉल्ड नहीं इन्वॉल्ड आएगा बिटा, फिजिन इस and involves, फिजिन इस simple present tense, फिजिन involves simple present tense. चालो, अगला question पर आते है, next question और ये रहा timer. आते हैं, चल यह दो टाइम इस अब समय खतम हो चुका है अगले कॉंसेप्ट पे आते हैं अगला कॉंसेप्ट पीटा क्या है यह जो शब्द होता है ना इन्फर्मेशन यह जो शब्द होता है ना एडवाइस न्यूज जूलरी, सीनरी, पोईटरी, इमेजरी फर्निचर, लगेज, बैगेज यह सारे के सारे क्या होते हैं यह सारे के सारे uncountable nouns होते है uncountable का मतलब क्या है कि आप इनको गिन नहीं सकते आप इनको गिन नहीं सकते इसका मतलब क्या है इसकी कोई भी plural form नहीं exist करती है कोई भी plural नहीं होता है वर्ब भी कैसे आती है इनके आगे जो वर्ब आती है वो भी कैसे आती है बेटा वो भी आपकी singular आती है प्लूरल नहीं आती है अब इस question को देखो computers जो है ऐसा हो सकता है बहुत जादा अच्छे हो humans से सही बात है ऐसा हो सकता है कि जो computers हैं वो humans से बहुत जादा अच्छे हैं computers को numbers याद रहते हैं computers calculation solve करने में बहुत अच्छे हैं लेकिन सारी की सारी information को आप number से represent नहीं कर सकते तो informations नहीं आएगा क्या आएगा यहां पर information आएगा which means which part is incorrect किस part में error है C part में error है कोई दिक्कत एक request करूंगी सभी से बाइस सो बच्चे देख रहे हैं अट लाइक्स के लाट सो है ऐसा क्यों if 2200 students are watching the 2200 लाइक्स भी अभी के अभी होने जाए तो please make sure that you like this session and you share this session यह session आपको बहुत help करने वाला है क्योंगी complete grammar ऐसे ही आपकी cover हो जाएगी चल यह आगे बढ़ते हैं अगले question पर आते हैं बड़ उससे पहले मुझे एक चीज का answer दे दो यह समझ में आ रहा है यह passive voice है can be represented जब भी कोई model verb होती है उसके आगे be, be लगा होता है तो हम क्या लगाते हैं verb के साथ third form लगाते हैं can plus be plus verb की third form क्या होता है passive voice होता है एक बच्चे का सवाल आया बड़ा ही विचित्र सवाल है विचित्र सवाल क्या आया बच्चे का कि मैं बठ के साथ नौट नहीं लगाते हैं हाई रभा मैंने तो पढ़ाया था बोथ के साथ नौट नहीं लगता यह concept आप लोगों के दिमाग में कैसे आया कि बठ के साथ नौट नहीं लगता है हाँ आज मुझे जवाब चाहिए उस बच्चे से कि यह concept कहां से कहां से generate हुआ कि बठ के साथ नौट नहीं लगता है और मुझे उस बच्चे से अभी के अभी answer चाहिए अंजी चलो, next question हाँ, जनता जवाब मांग रिये बिटा आपसे अगला सवाल एडिटूरिल तो बिटा हो गया सुबह चलो, time is up इस question को देखते हैं, इस question को concept अभी हमने कुछ दिन पहले भी पढ़ा था इस question का concept क्या है कि जब दो लोगों की बात हो आप और आपके साथ वाले की बात हो आप और आपके पास वाले की बात हो सिर्फ दो ही लोग उसमें इंवाल्ड हो तो उस case में हम क्या लगाते हैं उस case में हम इच अदर लगाते हैं दो लोगों की बात होती है तो क्या लगता है इच अदर लगता है राम और श्याम लाइक इच अदर सीता और गीता लाइक इच अदर जेंडर में थोड़ा सा दिक्कत हो गया उसको थोड़ा सा चेंज कर देते हैं Shiam and Geeta like each other. तो जब भी दो लोगों की बात हो, इच अदर लगेगा, जब भी दो से जादा लोगों की बात हो, क्या लगेगा? जब भी दो से जादा लोगों की बात होती है, तो हम one another लगाते हैं. राम, Shiam, Ghanasham, Radishiam and everyone spend time with one another. तो आपके brain में इतने सारे neurons हैं, जो आपस में लगातार बात करते रहते हैं, बहुत सारे हैं, दो से जादा हैं, तो हम यहापे क्या लिखेंगे? वन अनदर लिखेंगे आपके माइंड में इतने सारे neurons हैं जो आपस में लगातार बात करते रहते हैं, signals को exchange करते रहते हैं, connections के across और उसको बोलते गया है उसको जो नाम दिया रहा है वो है synapsis So which part is incorrect, c part is incorrect, each other की जगा वन अनदर आएगा कोई दिक्कत किसी को मैं अब तो लीगल हो गया है हां सही है and that is something which is very natural, तो उसके उपर I don't think, जो stigmatize किया गया है उस चीज को जो आप खराब नजरों से देखते हो या आप उस चीज को खराब मानते हो, it is not something to be stigmatized stigma, word का meaning क्या होता है कोई मुझे विदा सकता है इसके उपर आपका descriptive writing का topic भी आ सकता है it is not something which should be stigmatized, stigmatize means किसी चीज को कलंकित कर देना किसी चीज को खराब नजरों से देखना कि वो गलत है चलो अगले सवाल पर आते है next question of the day और ये रहा timer चलो, answer दो जितने भी नए बच्चे हैं जो जो जॉइन करते चाहरे हैं वो चैनल को subscribe ज़रूर करते हुए चलेंगे चलो, एक concept है अगला concept क्या कहता है फ्रॉम आग्रा डैश पंजाब क्या लगा हूँ? एंड लगा हूँ ये टू लगा हूँ? बिट्वीन आग्रा डैश पंजाब तो अगर हम फ्रॉम लिखते हैं तो क्या बोलते हैं? फ्रॉम आग्रा डैश पंजाब आग्रा से पंजाब तो फ्रॉम के साथ हम क्या लगाते हैं? टी ओ टू लगाते हैं बिट्वीन आग्रा डैश पंजाब आग्रा और पंजाब के बीच में तो between के साथ हम क्या लगाते हैं, between के साथ हम and लगाते हैं, क्या ये concept clear है, चलो अब ये concept clear है, तो इस सवाल को देखते हैं, in recent years, अभी के सालों में, global supply chains ने बहुत सदा disruption phase किया है, मतलब चीजें बहुत उथल पुथल हो गई है, बहुत सारे कारणों की वज़ा से, पहला कारण क्या था कि एक ही ship ने पूरी की पूरी स्वेस कैनाल को ब्लॉक कर दिया, और दूसरा कारण क्या था, दूसरा कारण था कि COVID-19 pandemic का पूरे की पूरे विश्ववर पे बहुत जादा impact पड़ा था, so किस part में error हो गया, D, part में error हो गया, and की जगा क्या आएगा, and की जगा, T, O, 2 आएगा, कोई दिकत, इस से लेकर इस तक बहुत सारे चीजें हुई, जो international ली हुई, जिसकी वज़ा से, जो global supply chain था, जो समान आने का, जो पूरा का पूरा system था, वो खराब हो गया, clear, between 8 a.m. and 9 a.m. सही है, तुम कब available हो, when are you available, आपने बोला, I am available from 7 p.m. to 8 p.m., या फिर I am available between 7 p.m. and 8 p.m., चलो, अगले सवाल पर आते हैं, next question on your screen, और ये रहा, timer सभी की screen पे, अचा, आज सभी को पता है न, तीन बजे, जितने भी बच्चे हैं, जो banking exams की तयारी करें specifically, उनके लिए बहुत important strategy class है, की तयारी कैसे करनी है, क्या-क्या चीज़ों को focus करना है, तो वो सभी students मुझे तीन बजे मिलेंगे इसी channel पे, बहुत जरूरी class है, बहुत important class है, वो class किसी की भी miss नहीं होनी चाहिए, तीन बजे जोर्ड इसी channel पे class है, चलिए, अगले सवाल पर आते हैं, next question क्या है, अगला सवाल है, अगले सवाल को करने से पहले एक concept समझ लेते हैं, concept यह है कि जब भी since और for, जब भी since और for time के बारे में बात करते हैं, मैं banking exam की, SSE exam की तयारी कर रहा हूँ, जब से घरवालों ने घर से बाहर निकाल दिया है, तो जब भी since और for होते हैं, और यह time की बात करते हैं, हमेशा याद रखना, जो action जिसके लिए बात करते हैं, वो या तो perfect होता है, या फिर क्या होता है, perfect continuous होता है, यही दोनों tenses हैं, जिनके बारे में यह बात कर सकते हैं, इसके अलावा यह किसी और tense की बात नहीं कर सकते, अब एक खास बात और आती है इस concept में, और वो खास बात क्या है बेटा, वो खास बात है, कि अगर since के आगे कोई tense है, जब से मैंने तुमको देखा, जब से मैं मुझे घर से बाहर निकाला गया, जब से अपने पैरों पर खड़ा हुआ हूँ, जब से जिन्दगी के अंदर एक जोश आया है, जब से ब्रेक अप हुआ है, या जब से पैच अप हुआ है, तो जब से के आगे अगर कोई और action है तो उसका जो tense आता है, वो क्या आता है, उसका जो tense आता है, वो simple past होता है, क्या ये concepts अभी को clear है, इस this concept clear नहीं मैं, जब से दिल टूटा है, दिल टूट गया है, बहुत अच्छी बात है, आप कम से कम पढ़ाई पर फोकस तो आएगा, तो इसमें कोई खराब बात नहीं है दिल टूटा है तो, चलो, तो tense कौन सा आएगा, tense will be simple past, तो since the war in Ukraine, जब से Ukraine पे लड़ाई हुई है, तो tense कौन सा आएगा, जब से Ukraine पे लड़ाई हुई है, simple past tense आएगा, इसका मतलब क्या है, verb की second form आएगी, इसका मतलब क्या है, यहाँ पे क्या आएगा, began आएगा, तो 12 रुपया की वाल्यू कम होती जा रही है डॉलर की अगेंस्ट रुपी की वाल्यू तब से कम होती जा रही है पहले जो है 70 रुपी के असपास का था और अब 80 रुपी के असपास का हो चुका है तो रुपी की वाल्यू कम हो रही है डॉलर की वाल्यू बढ़ रही है दोनों क लगाएंगे कोई दिककत किसी को भी anyone any problem till here पिस आप लोग नो बड़ी कंजूसी करते हो मैंने देखा है तीन हजार बच्चे देख रहे हैं मैं सोलह सो यह लाइक्स you all are what क्या word यूज कर सकती हूं English का miser niggard parsimonious तीनों शब्दों का मीनिंग क्या होता है अगले question पर आते हैं और यह रहा timer सभी के लिए हे प्रभु इतने सारे बच्चे ई वाले आपको इस sentence की गलती ने दिखी इ कैसे बोल रहे हैं इतने सारे बच्चे concept याद करो concept क्या कहता है concept कहता है कि जब भी enter word लिखा हुआ होगा और अगर बाहर से अंदर जाने की बात हो रही होगी किसी टीस में अंदर जाने की बात हो रही होगी किसी टीस में involved होने की बात हो रही होगी लेकिन उसका meaning बिलकुल ही अलग होता है और meaning क्या होता है किसी चीज को sign करना किसी agreement को किसी treaty को sign करना enter into तब आता है कैसे आप लोगोंने e बोला मैम इतनी देर हो गई थी e वाला कोई आने ही रहा था तो इसको देखके लगा कि e होगा दिल तोड़ दिया आज अपने मेरा मतलब गलत को गलत नहीं बोला अपने जब plastic जो है environment में रहता है बहुत लंबे time तक तो जब plastic environment में बहुत लंबे time तक रहता है और decay नहीं करता खतम नहीं होता वो micro plastics में convert हो जाता है सबसे पहले हमारी food sources में आता है फिर उसके बाद human body में आता है और ये जो चीज है ये हद से जादा harmful होती है हद से जादा नुकसान दायक होती है So which part is incorrect? C part is incorrect? Enter के आगे in या into नहीं आएगा कोई दिक्कत इस question में? Anyone? कोई problem? Please guys मुझे ये मैम वाली dress चाहिए तो please मैम को बोलो कि मुझे बता दे ये dress कहां से ली बिटर क्या ही बोलू मैं इस पर? Dress से जादा focus content पर कर लोगे तो भला हो जाएगा आपका एक बच्चे का doubt क्या है? Periods of time सही है? Yeah long periods of time मतलब 2 घंटे, 3 घंटे, 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन ये सारे के सारे क्या है? Periods of time है? चालो next question और ये रहा timer सभी के लिए बच्चे के लिए तो आप लोग देख लेती हूं तो आप लोग का event बन चुका है 3 बजे वाली class का make sure करना कि आप उस event को जरूर attend करें 3 बजे लाइब हो जाएगा live 61 minutes okay चलो इस सवाल को देखते हैं the band debuted in 2013 debut करने का मतलब क्या होता है सबसे पहला performance band का सबसे पहला performance कब था June 2013 में था and within the few years the few difference पता है कली I think 120 rules of grammar का shot आया था few a few और the few में difference वाला कोई मुझे बता सकता है इन तीनों में क्या difference होता है few a few and the few सबसे पहले तो few किसके साथ use करते हैं जिन चीजों को हम गिन सकते हैं countable nouns के साथ आप क्या use करते हो countable nouns के साथ हम few यूज करते हैं तो मतलब है ना के बराबर इसका मतलब क्या है दुख की बात है भही ये ना के बराबर not at all दुख की बात तो ये है कि likes बहुत कम हैं इस class में there are few likes in this class दुख की बात है ना के बराबर कौन सी tone है negative आप few का मतलब क्या होता है थोड़े से मतलब बारिश हो गई थी फिर भी थोड़े से बच्चे हैं जो क्लास में आ गए थोड़े से मीज़ खुशी की बात है चलो थोड़े से तो आए The few का मतलब होता है जितने हैं उतने ही जितने हैं उतने ही All that are there इसकी टोन कैसी होती है Neutral होती है The tone is what? The tone is neutral जैसे few है ऐसे ही little होता है बट little को हम किसके लिए यूज़ करते हैं Voice का issue आ रहा है अब चीक है बिटा ऐसे ही little को यूज़ करते हैं बट little को किसके लिए यूज़ करते हैं Little को uncountable nouns के साथ यूज़ करते हैं तो band ने डिब्यू किया June 2013 में और कुछ ही सालों में worldwide sensation बन गई कुछ ही सालों में थोड़े से सालों में क्या बन गई पूरी दुनिया को पकड लिया पूरी दुनिया तक पहुच गई and within few years ना के बराबर साल में ही बहुत जादा आगे बढ़ गई तो within few years भी लिख सकते हो हम क्यों गाना गाते थे क्योंकि हम यूथ को empower करना जाते थे हम यूथ को और strong बनाना चाहते थे कोई दिक्कत किसी को समझ में आया ही question चालो अगले question पे आ जाते हैं next question आपकी screen पे ये रहा और ये रहा timer सभी के पास क्योंकि हम पे रहा जाते हैं क्योंकि हम पे रहा जाते हैं चालो टाइम इस अप इस question को देखते हैं इस question में क्या गड़ड है अब मोटले मोटले का मीनिंग क्या होता है combination अलग अलग तरह के लोगों का mixture को बोलते हैं मोटले तो अब मोटले group of art enthusiast amateurs कौन होते हैं जुनका काम नहीं होता है सिर्फ enjoy करने के लिए किसी काम को करते हैं उनको बोलते हैं amateurs hobby and practicing artist तो सिर्फ hobby की तरह करते हैं practice कर रहे होते हैं और जो students हैं वो हर हफते मिलते हैं हमेशा याद रखना each, every, either, neither अगला concept क्या है 120 rules of grammar rule number one each, either, every, neither इन सब के बार directly कोई noun आता है तो वो हमेशा क्या आता है हमेशा singular noun होता है क्योंकि हम हर एक की बात कर रहे हैं हम प्रत्येक की बात कर रहे हैं और जो वर्ब आती है वो भी कैसी होती है वो भी singular ही होती है each, either, every, neither के आगे कभी भी आप singular verb ही लगाओगे हमेशा कभी भी plural verb नहीं लगाओगे हाँ, अगर इनके बीच में off लग जाए, every के आगे तो off नहीं लगता लेकिन अगर each के आगे off लग जाए या either के आगे off लग जाए तो आप उस case में plural noun लगाते हो अगर off नहीं लगा हुआ है तो जो noun होता है वो हमेशा singular ही होता है तो every weekends नहीं आएगा every weekend आएगा वो हर हफते मिलते हैं interact करने के लिए, लिखने के लिए और sketches को समझने के लिए अपने खुद के नजरिये से तो C part is incorrect I hope 120 rules of grammar तू सबने देखे हैं न 120 rules of grammar बहुत important है 120 rules of grammar कर लोगे grammar की टेंशन ही खतम है तो make sure that you complete your 120 rules of grammar as soon as possible चल अगला question homework question है और I hope सभी को पता है जो बच्चे homework में answers देते हैं और मेंसे कुछ बच्चों को select करके team books भिजवाती है तो एक तो मैं कल वाले winners का नाम बता देती हूँ वो बच्चे मुझे mail कर देंगे एक screenshot भेज देंगे कि उन्होंने ही वो comment किया था तो कल वाले winners का हमारा नाम है शुरुति गर्ग अन्गौरफ कुमार तो शुरुति गर्ग अन्गौरफ कुमार मुझे एक screenshot भी भेज देना कि वो comment आप ही ने किया था टीम आपको contact करके आपकी books भिजवा देगी यह आज का homework question है इस question को ध्यान से देखो सभी लोग comment section में बताएंगे कि किस part में error है which part is incorrect इसमें आपको बताना है यह homework question है आज का एक यह book ले लेना भी practice के लिए 120 rules of grammar वीडियो देख सकते हो तो बहुत अच्छा है वीडियो नहीं देख सकते हो तो इस book में आपको जो मैं पढ़ारी हू सारे के सारे concepts सारे के सारे questions सब चीज आपको इस book में मिल जाएगी तो English with Nimisha Bansal करगे Telegram Channel है Join this Telegram Channel You will get all the PDF सारे के सारे PDF आपको मिल जाएगे चालो तो आज का session end करते हैं तीन sentences अभी लोग मिल के बोलेंगे 1, 2, 3 and go English is a very easy language I am very good at English and I'll definitely get my dream job Thank you everyone Bye-bye, take care, stay blessed and tada